नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। मैं विद्याशंकर तिवारी हूँ। दिल्ली में मतदान खत्म हो चुका है। हर किसी के जहन में अब एक ही सवाल है कि सिंहासन किसको मिलेगा, दिल्ली का ताज किसको मिलेगा। अलग अलग चैनलों ने इसको लेकर के एग्जिट पोल किया है। एग्जिट पोल का तरीका ये होता है कि जब मतदान करने के लिए लोग जाते हैं, वहाँ पे जब मतदान केंद्र से बाहर निकलते हैं तो उनसे राय पूछी जाती है। एग्जैक्ट कोई फार्मूला तो नहीं, लेकिन काफ़ी हद तक आप पाएंगे कि अंदाज़ा ही होता है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि लोग असली बात नहीं बताते हैं जिसको वोट करके आते हैं। बट अभी तक का जो ट्रैक रिकॉर्ड रहा है एग्जिट पोल का, उसमें कमोबेश उसका एक आप कह सकते हैं कि बीच का निकाल लीजिए तो पता चल जाता है। जै उसी तरीके से जैसे कि चावल पकाते हैं तो एक ही दो चावल के दाने देखे जाते हैं कि पक गया कि नहीं पक गया, उससे अंदाज़ा लग जाता है। ठीक इसी तरीके से यदि इस चुनाव का आप देखेंगे तो अलग-अलग चैनलों ने जो किया है, आ, उसमें सबसे पहले बात करते हैं टाइम्स नाउ की, तो उसने जो है आ, आम आदमी पार्टी को चौवालीस सीटें दी है और बीजेपी को छब्बीस सीटें दी है, कांग्रेस को जीरो। आ, ऐसे ही न्यूज एक्स नेता और इंडिया न्यूज नेता का जो अपना आ, सर्वे है उसमें आ, पोल है, एग्जिट पोल है, उसमें जो है 53 से 57 और आ, आम आदमी पार्टी को और बीजेपी को 11 टू 17 और कांग्रेस को 0 से 2। सुदर्शन न्यूज ने भी किया है अब की बार एग्जिट पोल, उसने बीजेपी को जो है 40 टू 45, सॉरी सुदर्शन न्यूज ने आपको 40 से 45 और बीजेपी को 24 से 28, जबकि कांग्रेस को 2 से 3 सीटें दी है। इंडिया टीवी का जो एग्जिट पोल है वो कह रहा है कि 44 सीटें मिल सकती है आपको, 26 सीटें मिल सकती है बीजेपी को, कांग्रेस को 0। और poll of the exit poll जो है आ, ये निकालेंगे तो 49 से 50 सीटें जो है जा रही है आम आदमी के पाले में और बीजेपी को 20 सीटें मिल रही है, कांग्रेस को एक सीट मिल सकती है। यदि वोट परसेंटेज की बात करेंगे तो वोट परसेंटेज पे आएंगे तो नो डाउट जो पिछला वोट परसेंटेज था उससे बीजेपी ने अपने को सुधारा है, वो उसका जो है सैंतीस परसेंट से लेकर के चालीस परसेंट के बीच में जा रहा है और आम आदमी पार्टी का वोट परसेंटेज फिफ्टी परसेंट के आसपास रह सकता है। पिछली बार उसे 54% सीटें वोट मिला था, आ, जिसमें कि उसकी सीटें बढ़ करके हो गई थी 67। लेकिन इस बार क्या है कि यदि 50% के आसपास भी उसे आ, वोट मिलता है आ, या 50 से थोड़ा कम रह जाता है तो उसकी सीटें घट रही है। यानी कि आ, कोई भी जो पोल है उसमें से एक न्यूज एक्स नेता को छोड़ करके 50 से ऊपर उसको आम आदमी पार्टी को नहीं दे रहा है। आ, टाइम्स नाउ ने जैसा मैं पहले बताया 44 दिया है, सुदर्शन ने 40 से 45 दिया है, इंडिया टीवी ने 44 दिया है और poll of the exit polls जो है 49 इस तरीके से बीच का निकल रहा है। तो ये रही आ, तस्वीर है तो एक अंदाज़ा ही, क्योंकि पोल एक आ, अपना उसका फार्मूला होता है, उसी हिसाब से निकलता है। लेकिन जब सब एक सुर से बातें कर रहे हो तो इसका मतलब साफ है कि आम आदमी पार्टी का पलड़ा भारी है। बेशक उसकी कुछ सीटें घट जाए, वोट परसेंटेज थोड़ा कम हो जाए, लेकिन फिर से उसी की सरकार बनती हुई दिख रही है। एक बार फिर से अरविंद केजरीवाल सीएम होंगे, आप ऐसा मान सकते हैं। ये दिल्ली ने फैसला सुनाया है। बाकी अंतिम परिणाम जब ग्यारह तारीख को आएगा तो सब कुछ साफ हो जाएगा। तो आप ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए हमारा डिजिटल चैनल InKhabar. Thank you.